Hello friends, welcome in my YouTube channel gun point पे knowledge. तो गाइज़ आज हम PPF अकाउंट के बारे में पूरी डिटेल में जानेंगे। PPF अकाउंट से रिलेटेड आपके जो भी क्वेश्चंस हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। आज आपके मन में ये क्वेश्चन ज़रूर आता होगा कि एक पर्सन कितने PPF अकाउंट खुलवा सकता है। और भी कई सवाल होते होंगे जैसे कि मिनिमम डिपॉजिट आप कितना कर सकते हैं, मैक्सिमम डिपॉजिट आप कितना कर सकते हैं, इंटरेस्ट रेट क्या होगी, maturity period क्या होगी। तो गाइज़ ये सारे क्वेश्चन आज हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आ जाता है इंटरेस्ट रेट कि आपको इंटरेस्ट रेट PPF अकाउंट में कितना मिलता है। वो आपको गाइस 7.1% का इंटरेस्ट रेट मिलता है एवरी ईयर के हिसाब से, हर हर साल के हिसाब से। और जो इसमें टैक्स है, ये टैक्स फ्री इन्वेस्टमेंट है, इसमें एक रुपया भी आपको टैक्स नहीं पे करना पड़ता है। और जो इसकी maturity period है वो 15 ईयर की है। तो अगर आप इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं तो आप इसको पाँच साल आगे बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए अभी पंद्रह साल की maturity period है तो आप पाँच साल और ऐड कर देंगे तो बीस साल हो जाएंगे। अगर आप और आगे बढ़ाना चाहते हैं तो वो बीस साल से पच्चीस साल हो जाएगा। कहने का सीधा मतलब ये है कि गाइस पाँच पाँच साल के इंटरवल पे आप इसको आगे बढ़ा सकते हैं, एक साल के इंटरवल पे आप इसको आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। और गाइस PPF अकाउंट खुलवाने के पाँच साल बाद आप इसका फिफ्टी परसेंट अमाउंट जो है, जितना भी आपने डिपॉजिट कर रहा डिपॉजिट कर रखा है PPF अकाउंट में, उसका आधा पैसा आप निकाल सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं। और गाइस आप PPF अकाउंट के ऊपर आप लोन भी ले सकते हैं। पहले ये लोन रेट जो था टू परसेंट था, अब जो लोन रेट है वो वन परसेंट कर दिया है। तो अब बात आ जाती है कि आप इस अकाउंट में मिनिमम डिपॉजिट आप कितना अमाउंट कर सकते हैं। तो गाइस इसमें जो मिनिमम डिपॉजिट है वो 500 कर सकते हैं। जब आप अपना अकाउंट खुलवाएंगे तब आपको 500 रुपीज़ डिपॉजिट करने होंगे और हर साल आपको 500 रुपीज़ डिपॉजिट कराते रहने होंगे। अगर मान लीजिए आपने किसी साल 500 रुपीज़ डिपॉजिट नहीं कराए तो आपको जो है 50 रुपीज़ की पेनल्टी लगेगी। तो गाइज़ अब बात आ जाती है कि आप इसमें मैक्सिमम अमाउंट कितना डिपॉजिट कर सकते हैं। तो गाइज़ आप इसमें मैक्सिमम अमाउंट 1.5 लाख कर सकते हैं। बोले तो एक लाख पचास हज़ार रुपये आप एक साल में इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। एक साल में इससे ज़्यादा अमाउंट आप इसमें डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं। ओके, तो अब बात आ जाती है क्या कोई व्यक्ति एक टाइम पे दो PPF अकाउंट चला सकता है। तो गाइज़ इसका आंसर है नहीं। कोई भी व्यक्ति एक टाइम पे एक ही PPF अकाउंट चलाएगा, वो दो नहीं चला सकता। अगर मान लीजिए आपने दो PPF अकाउंट खुलवा भी लिए तो आपका जो दूसरा PPF अकाउंट है जो आपने बाद में बनवाया है उस अकाउंट को वो बंद कर दिया जाएगा और उस पर आपको एक रुपया भी इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा और उधर आपको आपके पैसे दे दिए जाएंगे। आप दूसरा PPF अकाउंट तब खुलवा सकते हैं जब आपका पहले वाला PPF अकाउंट बंद हो जाएगा, उसके पंद्रह साल पूरे हो जाएंगे, maturity period ख़त्म हो जाएगी, आप उसका सारा पैसा निकाल लेंगे और उसको बंद करा देंगे। तो अब दूसरा केस ये आ जाता है, मान लीजिए आप पेरेंट्स हैं और आप दोनों ने अपने अलग अलग PPF अकाउंट ओपन करा रखे हैं और आप दोनों ही अपनी अपनी इनकम से अपने अपने PPF अकाउंट को चला रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं। ओके, अगर आप अपने बच्चे का एक PPF अकाउंट खुलवाना चाहते हो जिसकी उम्र जो है अट्ठारह साल से कम है, तो आप दोनों में से कोई एक पर्सन उस अकाउंट को ऑपरेट करेगा। मम्मी कर सकती है या पापा कर सकते हैं, कोई भी एक कर सकता है। ओके, तो मान लीजिए उसके पापा ने, उसके फादर ने अकाउंट खुलवा दिया और वो उस अकाउंट को ऑपरेट कर रहे हैं। तो इस टाइम पे आपके दो अकाउंट हो गए एक तरह से, एक तो आप अपने बच्चे का अकाउंट ऑपरेट कर रहे हो और एक अपना ऑपरेट कर रहे हो। तो इस टाइम पे जो लिमिट है, जो मैक्सिमम अमाउंट डिपॉजिट करने की लिमिट है, वो अभी भी 1.5 लाख ही रहेगी। इन द सेंस आप दोनों अकाउंट को मिला के 1.5 लाख रुपीज़ ही एक साल में डाल सकते हो, इससे ज़्यादा अभी भी आप नहीं डाल सकते। तो गाइज़ इधर जो आपके पास अकाउंट तो दो हो गए, लेकिन जो लिमिट है वो एक ही अकाउंट की रहेगी। तो अब देख लेते हैं कि आप हर महीने कितना अमाउंट डालेंगे और आपको कितना अमाउंट पंद्रह साल बाद मिलेगा। अगर आप 500 रुपीज़ डालते हैं तो आपको one lakh sixty two thousand कुछ रुपए मिलेंगे, और अगर आप वन थाउजेंड रुपीज़ डालते हैं तो आपको three lakh twenty five thousand कुछ रुपए मिलेंगे, और अगर आप फिफ्टीन हंड्रेड डालते हैं तो आपको four lakh eighty eight thousand कुछ रुपए मिलेंगे, और अगर आप टू थाउजेंड रुपीज़ डालते हैं तो आपको सिक्स लैख फिफ्टी थाउजेंड कुछ रुपए मिलेंगे, और अगर आप टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ डालते हैं तो आपको eight lakh thirteen thousand rupees कुछ मिलेंगे। तो इसी तरीके से आपको सेवन पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से आपको रिटर्न दिया जाएगा आपके अमाउंट पे। और जो आप मैक्सिमम अमाउंट एक महीने में डाल सकते हैं वो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये है। आप इससे ज़्यादा अमाउंट नहीं डाल सकते हैं एक महीने में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो गाइस लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और अगर आपको अकाउंट कैसे खोलना है नहीं पता तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप अपना अकाउंट कैसे खोलेंगे इसकी मैंने पूरी डिटेल बता रखी है, आप जाके वीडियो देख सकते हैं।